हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज बहुत टाइम बाद हम फेस टू फेस मिल रहे हैं। आप देख रहे हैं Journey with Ammy और मैं अमित कुमार। तो आज आपसे मैं सोचा कुछ लाइव बात करूं। तो हाँ, तो जैसा कि हमें पता है कि सीटेट की जो प्री एडमिट कार्ड है उसकी डेट आ गई है और एग्ज़ाम कुछ लाइक सोलह सत्रह से स्टार्ट होने वाले हैं। तो प्री एडमिट कार्ड के बाद अ, बहुत बच्चों को डाउट है कि जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होने हैं वो किस तरह होने हैं, अ, क्या हम ऑनलाइन, क्योंकि अब तक जो जितने भी सीटेट के एग्ज़ाम हुए हैं वो सारे ऑफलाइन में हुए हैं। तो अब क्या है, इस बार से जो सीटेट एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन मोड में होगा। तो बहुत बच्चों को मतलब ये डर है या फिर कि सर मतलब कैसे होगा ऑनलाइन एग्ज़ाम, कैसे कैसे फंक्शन करने होंगे, जो ढंग से मतलब जो ऐसा नॉर्मल कंप्यूटर यूज़ करता भी होगा ना तो उसके लिए कोई कोई ख़ास बड़ी बात नहीं है, वो कर लेगा। तो लेकिन जो मतलब कि जिन्होंने खास कंप्यूटर यूज़ नहीं करते, जिनको वो कंफर्टेबल है ऑफलाइन एग्ज़ाम में, तो ठीक है, ऑनलाइन भी आपका टाइम ही बचेगा, तो आपके लिए कहीं ना कहीं एक बेनिफिट है। तो मेरा मानना यह है कि अगर आप ऑनलाइन में थोड़ा सा अगर प्री प्रैक्टिस कर लें तो जो आप जब ऑनलाइन एग्ज़ाम में बैठेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो सीटेट ने एक मॉक टेस्ट के प्रैक्टिस के लिए एक दे दिया है सिस्टम, मतलब लाइक लिंक ऑपरेट कर दिया है, जिसमें आप ऑनलाइन जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं कि जो आपका एग्ज़ाम में जो पैटर्न है, वो क्वेश्चंस हैं वो कैसे आने हैं, कैसे आपको डील करना है। तो उसी पे मैंने सोचा एक वीडियो बनाता हूँ कि कैसे आप लोग को ऑनलाइन एग्ज़ाम में बैठ के कैसे आपको क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है, कौन सा कैसे होगा। तो उसी को लेके मैं एक छोटी सी वीडियो बनाने जा रहा हूँ, जिसको लेके आप समझ पाएंगे कि आपको कैसे पेपर अटैम्प्ट करना है, ताकि जो जब आप सीटेट में एग्ज़ाम रियल में दें तो आपको ये सब दिक्कतें फेस करनी ना पड़े, तो आपके लिए जो बेनिफिट हो। तो चलते हैं सीधा सीटेट की मॉक टेस्ट पे।
तो ये हमने अपना लैपटॉप ऑन कर लिया है। अब चलते हैं गूगल गूगल पे। यहाँ हमने टाइप कर दिया सीटेट और हमने इसको ओपन किया। ये हमारी सीटेट की मेन साइड है। जिसके बाद हम ऊपर पहला ऑप्शन, पहला क्या थर्ड ऑप्शन में देख, देख सकते हैं, यहाँ लिखा है मॉक टेस्ट न्यू। हमें इसको क्लिक
करना है और ये ओपन हो गया, जहाँ पे आ, जो हमारा जो एग्ज़ाम होना है सीटेट का वो सेम ऐसा ही होगा। आपको यहाँ पे अपनी यूज़र आईडी डालनी होगी और यहाँ आपको पासवर्ड डालना होगा, जिसमें यहाँ आपका नाम लिखा आ रहा होगा और यहाँ सब्जेक्ट के जिसका आपका एग्ज़ाम है, जिस पेपर का, तो और यहाँ आपकी फ़ोटो आ रही होगी। ठीक है, तो जैसे ही पेपर स्टार्ट होगा आपको साइन इन कर लेना है और उसके बाद ये जो इन्फॉर्मेशन आ रही है इसको आपको आपका बहुत सारा टाइम है, इसको आप आराम से बहुत सावधानी से पढ़ें। एक एक जितने भी पॉइंट्स हैं उनको क्लियरली पढ़ें, ताकि आप पेपर में आपको कैसे अटैम्प्ट करना है, क्या नहीं करना है। तो इसलिए सारी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन रिलेटेड है जिसमें आपको सारा पढ़ना है। अगर आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम हो रही है तो आप उसको हिंदी में भी कर सकते हैं। ये हो गया हिंदी में। अब आप एक एक जैसे सभी प्रश्नों को हल करने के लिए डेढ़ सौ मिनट का समय दिया जाएगा। इस तरह जितने भी सारे पॉइंट्स हैं इनको आप आराम से पढ़ लेना, आपके पास बहुत टाइम है।
उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे तक पूरा पढ़ लेना है, फिर नेक्स्ट जाना है। उसके बाद यहाँ क्या पूछ रहा है, चूज़ योर डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज, इस ऑप्शन पे। तो यहाँ पे आपको हिंदी या इंग्लिश जो भी, जिसमें भी आप पेपर देना चाहते हैं, जिस भी लैंग्वेज में आप ऑप्ट करना चाहते हैं, तो आप इंग्लिश भी कर सकते हैं, हिंदी भी कर सकते हैं। जैसे आपने इंग्लिश कर लिया तो ऐसा नहीं कि हाँ पेपर आपका इंग्लिश में ही आएगा, आप आगे भी इसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ आपने टर्म एंड कंडीशन को एकदम ओके कर देना है और I am ready to begin है, यानी मैं पेपर देने के लिए अब तैयार हूँ। इसको आपने ओके किया और ये प्रोसेसिंग में चला गया, जहाँ से आपका क्या हुआ, आपका पहला क्वेश्चन पेपर ओपन हो गया। आप देख सकते हैं, आप यहाँ भी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। अगर ये पेपर इंग्लिश में है तो ये हिंदी में नहीं होगा, नहीं हुआ क्योंकि ये पेपर है ही इंग्लिश का, तो हिंदी में थोड़ी आ जाएगा। इसलिए हम इसका भी लैंग्वेज चूज़ लैंग्वेज नहीं बदल सकते। प्लस अगर हम देखिए यहाँ, यहाँ पे पहला क्वेश्चन आ गया, हमें क्या करना है, पहला question Alka is a student of class third, जब पूरा क्वेश्चन रीड कर लेना और आंसर, इसका आंसर देने के लिए चार ऑप्शन आ रहे हैं। इन चारों में से आपको कोई भी एक ऑप्शन जो इसका करेक्ट है वो चूज़ करना है। जैसे मान लीजिए अगर ए करेक्ट है, आ, आ, क्लिक क्यों नहीं हो रहा, आ, शायद पता नहीं, लेकिन शायद क्लिक तो हो रहा था, I don't know क्या हो गया पता नहीं, लेकिन क्लिक तो हो रहा था। आगे देखते कोई नहीं। तो इसमें कितने क्वेश्चन है, ये कौन सा पेपर है, पेपर इंग्लिश का है जिसके अंदर लैंग्वेज टू है, जिसके अंदर लैंग्वेज टू है, इसमें क्वेश्चन कितने हैं, थर्टी हैं। ठीक है, आपको जैसे कि क्वेश्चन वन है इसको आपने सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। ठीक है, यहाँ आपका क्या गया, पैराग्राफ आ गया, पैराग्राफ के साथ क्या क्वेश्चन आ गए। तो पहले क्वेश्चन पढ़ना है या फिर आपकी मर्जी, पहले पैराग्राफ पढ़ें देन क्वेश्चन पढ़े फिर उस उनको आंसर करें। आपको जैसे ये वाला आंसर देना है, अब क्लिक हो गया। ठीक है, उसके बाद क्या करना है आपको, सेव एंड नेक्स्ट करना है। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, या आ गया यहाँ पे, यानी आपने ये वाला अटैम्प्ट कर लिया। ग्रीन मतलब आपने इसका आंसर दे दिया है, ऑरेंज मतलब ये जो इसका मतलब आपने अभी, अभी तक अपना अटैम्प्ट नहीं किया है, इसको आपको जाके अटैम्प्ट करना होगा। पता नहीं इस पर चल नहीं रहा, लेकिन जैसे अगर हम थर्ड क्वेश्चन में जाते हैं, डायरेक्ट आप क्लिक कर सकते हैं कि थर्ड पे जाना है, सेवन क्वेश्चन देखना है, तो आप डायरेक्ट भी यहाँ जा सकते हैं। जैसे अगर मुझे थर्ड पे आना है, मैं थर्ड क्वेश्चन पे आ गया और यहाँ आपने क्वेश्चन बनाया और जो भी आपका आंसर है उसको हमने क्लिक कर दिया, फिर सेव एंड नेक्स्ट। इस तरह जो भी आप अटैम्प्ट कर जाएंगे वो ग्रीन होते, होते जाएगा। और यहाँ ऊपर जो इन्फॉर्मेशन आ रही है, दो के आपने आंसर दे दिए हैं, तीन के आंसर नहीं दिए हैं, पच्चीस नॉट पच्चीस क्वेश्चन अब तक आप विजिट ही नहीं किए हैं, मतलब पहुँचे ही नहीं है, देखा ही नहीं है। और मार्क फॉर रिव्यू जीरो।
तो इस तरह तीस क्वेश्चन है और यहाँ आपके तीन, यहाँ पे डेमो में मतलब ऐसा प्रैक्टिस के लिए इन्होंने तीन सेट बना रखे हैं, जिसके अंदर आपको एक, एक पहली आपकी क्या है, सी डी पी है, ठीक है, पहले आपके सी डी पी है, सेकंड आपका लैंग्वेज वन है और देन आफ्टर लैंग्वेज टू, ठीक है। तो ये आपका तीन सेट में पेपर बना, बना रखा है। ये आपको पूरा अटैम्प्ट करना है हर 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 सेट को। इस सेट में तीस क्वेश्चन है, इस सेट में भी तीस क्वेश्चन है और इस सेट में भी तीस क्वेश्चन है, ठीक है। इस तरह आपको क्वेश्चन को पूरा अटैम्प्ट करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट कर कर करके। और जब आपका पूरा ये अटैम्प्ट हो जाए, पूरा क्वेश्चन पेपर, जैसे आपका मान लीजिए ये सी डी एस है और ये हिंदी में है, आपको इंग्लिश में पढ़ना है, तो इसको आप इंग्लिश में कर सकते हैं। ये इंग्लिश में हो गया क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन इंग्लिश में हो गया है, ठीक है। और यहाँ आपका टाइम आ रहा होगा, ठीक है। और यहाँ जैसे इस पेपर में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, लाइक क्या जीरो आंसर है, नॉट, मतलब वही आपने कितना टाइम किए हैं वो, वो इन्फॉर्मेशन देगा। हर सेट में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ आपके टाइम कितना बचा हुआ, टाइम लेफ्ट, वो आपको आता रहेगा। आपको डेढ़ सौ मिनट मिलेंगे पूरे। देन ये डेढ़ सौ मिनट यानी कि ढाई घंटा है आपके पास इस पेपर को करने के लिए। और जैसे इस क्वेश्चन, इस सेट को खोला आपने, इस क्वेश्चन के, आपको जैसे सारे क्वेश्चन देखने हैं जल्दी से, तो ये क्वेश्चन पेपर क्लिक किया और यहाँ से आपके सारे क्वेश्चन आ जाएंगे, कितने क्वेश्चन हैं, सिर्फ आपके ऑप्शंस नहीं आएंगे, लेकिन सारे जितने भी क्वेश्चन हैं तीस के तीस क्वेश्चन आ गए। देखिए सारे क्वेश्चन आ गए सेट के, ठीक है। और व्यू इंस्ट्रक्शन तो आपने स्टार्टिंग में ही पढ़ लिया था। तो आप जैसे आपका पेपर कंप्लीट हो गया तो आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। यहाँ से आपको कौन कौन से सेक्शन, मतलब एग्ज़ाम की समरी आ जाएगी कि आपने पेपर एक्ट वन में कितना किया है, पेपर टू में कितना किया है और पेपर सेट में, पेपर मतलब सेट थ्री में कितना किया है। तो ये set one, set two, set three, उसका आपको यस कर देना है। ये candidate you has please note the exam about the submitted, please okay. तो आपको यहाँ को ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका जो एग्ज़ाम है वो सक्सेसफुली सक्सेस सबमिट हो गया है, कंप्लीट हो गया है। देन इसके बाद आप एग्ज़ाम को एग्जिट कर सकते हैं और आपका पेपर कंप्लीट हो गया है, सबमिट हो गया है। तो आपको यहाँ से कुछ नहीं करना। तो इसके अलावा आपको कुछ अदर इन्फॉर्मेशन चाहिए, कुछ डाउट रह गया है तो आ, मुझे कमेंट करें और मुझसे इंस्टाग्राम पे या फिर कहीं भी कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके अलावा कुछ डाउट रह गया तो। Thanks for watching.